आप सभी मित्रों का Biological Classes Hindi में एक बार फिर से स्वागत है। आशा करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे और आप लोगों की पढ़ाई लिखाई बढ़िया तरीके से चल रही होगी। आज हम लोग एक बहुत छोटे और महत्वपूर्ण कोशिकांग लाइसोसोम के बारे में अध्ययन करेंगे। साथ ही साथ हम इसके संरचना, इसके कार्य व लाइसोसोम से होने वाली बीमारियों के बारे में भी बात करेंगे। चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं लाइसोसोम। तो लाइसोसोम की खोज सर्वप्रथम 1955 में क्रिश्चियन रेने डी डुवे बेल्जियम मूल के साइंटिस्ट थे, जिन्होंने 1955 में लाइसोसोम की खोज की थी। कहीं-कहीं आपको पुस्तकों में मिल जाएगा 1950, तो इससे परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो आप लोग इसे ध्यान रखिएगा कि क्रिश्चियन रेने डी डुवे ने लाइसोसोम की खोज की थी, जो बेल्जियम मूल के थे। क्रिश्चियन रेने डी डुवे का जन्म 2 अक्टूबर 1917 को हुआ था। कब हुआ था? 2 अक्टूबर 1917 को इंग्लैंड में क्रिश्चियन रेने डी डुवे का जन्म हुआ था और उनकी मृत्यु 4 मई 2013 को सरे में हुई थी। इन्हें लाइसोसोम व परऑक्सीसोम, परऑक्सीसोम एक प्रकार का अंगक है जो कोशिकाओं में पाया जाता है, जिसका कार्य है ऑक्सीकरण करना। बायोमॉलिक्यूल्स का कोशिका के भीतर यह ऑक्सीकरण करते हैं, ऑक्सीकरण में मदद करते हैं। के खोज के लिए इन्हें 1974 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तीसरा पॉइंट हम देखते हैं, लाइसोसोम की खोज यकृत द्वारा कार्बोहाइड्रेट के उपापचय में शामिल एंजाइमों पर रेने डिडुवे के शोध से उत्पन्न हुई। जब डिडुवे ने यकृत में कार्बोहाइड्रेट के उपापचय में शामिल एंजाइमों का अध्ययन कर रहे थे, तो उसी साथ लाइसोसोम का खोज हुआ। चौथा देखते हैं, लाइसोसोम एक उपकोशिकीय अंग है। लाइसोसोम एक उपकोशिकीय अंग का क्या अर्थ है? उपकोशिकीय अंग क्योंकि इसका निर्माण एक कोशिकांग से होता है। लाइसोसोम का निर्माण कोशिकांग से होता है। यह गाल्जी काय के ट्रांस भाग से ट्रांस भाग से निकलते हैं। गाल्जी काय में दो भाग होता है, सिस भाग या सिस फेस जिसे कहते हैं, ट्रांस फेस। सिस फेस अंतःप्रद्रव्यी जलिका की तरफ होता है और ट्रांस फेस कोशिका कला की तरफ होता है। तो गाल्जी काय के ट्रांस फेस से लाइसोसोम की उत्पत्ति होती है।
जो लगभग सभी प्रकार के यूकैरियोटिक कोशिकाओं में पाए जाते हैं। जंतु कोशिकाओं में अपेक्षाकृत अधिक संख्या में पाए जाते हैं, या हम कह सकते हैं कि लाइसोसोम मूलतः जंतु कोशिकाओं में ही पाए जाते हैं। पादप कोशिकाओं में लाइसोसोम का कार्य रिक्तिका करती है। इस वजह से हम कह सकते हैं कि पादप कोशिकाओं में भी लाइसोसोम पाया जाता है, लेकिन मुख्यतः यह जंतु कोशिकाओं में ही पाए जाते हैं। किन्हीं किन्हीं पुस्तकों में आपको मिल जाएगा कि लाइसोसोम पादपों में अनुपस्थित होते हैं और जंतुओं में उपस्थित होते हैं, तो वो भी सही है, लेकिन मूलतः लाइसोसोम जंतु कोशिकाओं में पाए जाते हैं, जबकि लाइसोसोम का कार्य पादप कोशिकाओं में रिक्तिका करती है। इस वजह से हम लाइसोसोम पादपों में नहीं पाए जाते हैं, इसे नकारते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं पांचवा, ये एकल झिल्ली युक्त होते हैं, ये एकल झिल्ली युक्त होते हैं, सिंगल मेम्ब्रेन बाउंड होते हैं, गोल होते हैं, छोटे थैली नुमा होते हैं। लाइसोसोम का आंतरिक वातावरण अम्लीय होता है। हम बात करते हैं लाइसोसोम के आंतरिक वातावरण की, तो यह अम्लीय होता है। सातवां देखते हैं, लाइसोसोम में विभिन्न प्रकार के हाइड्रोलिटिक एंजाइम भरे होते हैं। हाइड्रोलिटिक एंजाइम क्या होते हैं? ऐसे एंजाइम्स जो जैविक अणुओं को तोड़ने के लिए जल की सहायता लेते हैं, ऐसे एंजाइम्स हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स कहते हैं, कहलाते हैं। तो लाइसोसोम में हाइड्रोलिटिक एंजाइम लगभग सत्तर या इससे अधिक प्रकार के होते हैं जो इसके अंदर भरे होते हैं। ये enzyme nucleic acid, protein, polysaccharide जैसे बड़े अणुओं को तोड़ते हैं। लाइसोसोम में अंतःकोशिकीय पाचन, लाइसोसोम अंतःकोशिकीय पाचन का प्राथमिक घटक है, क्योंकि लाइसोसोम में ही कोशिका का प्रथम पाचन होता है। अंतःकोशिकीय पाचन से क्या अर्थ है कि ऐसे बायोमॉलिक्यूल्स जो बाहर से कोशिका में प्रवेश करते हैं और उनका पाचन लाइसोसोम करता है। इस वजह से लाइसोसोम अंतःकोशिकीय पाचन का प्राथमिक घटक है। दसवां देखते हैं, लाइसोसोम की कोशिका, लाइसोसोम को कोशिका की आत्महत्या की थैली भी कहा जाता है। यह बहुत ही महत्वपूर्ण है। बहुत से परीक्षाओं में बहुविकल्पी प्रश्नों के रूप में पूछा जाता है कि कोशिका की आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है।
या लाइसोसोम को और किस नाम से जाना जाता है, इस तरह के प्रश्न आपसे परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। तो लाइसोसोम को कोशिका की आत्महत्या की थैली इस वजह से कहा जाता है क्योंकि लाइसोसोम कभी-कभी संक्रमित कोशिकाओं को या कभी-कभी क्या हमेशा ही संक्रमित कोशिकाओं को जब आवश्यक होता है तो लाइसोसोम की झिल्ली फट जाती है, जिसके अंदर अम्लीय पीएच वाले हाइड्रोलिटिक एंजाइम पूरे कोशिकाओं में फैल जाते हैं और कोशिका का पाचन करते हैं। इस वजह से लाइसोसोम को कोशिका की आत्महत्या की थैली भी कहा जाता है। हम संरचना देख लेते हैं लाइसोसोम की। पहला, लाइसोसोम का निर्माण गाल्जी काय के ट्रांस भाग से होता है। अभी हमने इसका बात किया था कि गाल्जी काय में दो भाग होते हैं, सिस भाग सिस फेस, ट्रांस भाग ट्रांस फेस। ट्रांस फेस कोशिका कला की तरफ, जबकि सिस फेस अंतःप्रद्रव्यी जरिका की तरफ होता है। तो लाइसोसोम में जो एंजाइम भरे हुए होते हैं उनका निर्माण R E R rough endoplasmic reticulum से होता है और यह पुटिकाओं के माध्यम से, ट्रांसफर वेसिकल्स के माध्यम से गाल्जी काय में प्रवेश करते हैं, जहां गाल्जी काय में इन एंजाइमों का पैकेजिंग होता है। छोटे-छोटे पुटिकाओं के रूप में, छोटे-छोटे वेसिकल्स के रूप में इनकी पैकेजिंग होती है, जिसे इन पुटिकाओं को स्केटरी वेसिकल्स कहा जाता है। यह एंजाइम्स इन वेसिकल्स में भरकर कोशिकाओं के द्रव्य में विलीन हो जाते हैं। तो गाल्जी काय से निकलकर ये पुटिकाएं कोशिका द्रव्य में विलीन हो जाते हैं, कोशिका द्रव्य में मिल जाते हैं और बाद में ये पुटिकाएं आपस में मिलकर एक लाइसोसोम बनाते हैं। तीसरा हम देखते हैं लाइसोसोम का आकार। तो लाइसोसोम जीरो दशमलव एक से जीरो दशमलव पाँच माइक्रॉन तक और कभी-कभी एक दशमलव दो माइक्रॉन तक हो सकता है। चौथा, लाइसोसोम में अलग-अलग प्रकार के एंजाइम जैसे प्रोटीज, न्यूक्लीज, फास्फेटेज, एमाइलेज। जैसे प्रोटीज एंजाइम्स का क्या अर्थ, क्या काम करता है? ये प्रोटीन का पाचन करता है। न्यूक्लीज क्या करता है? न्यूक्लिक एसिड का, न्यूक्लिक अम्ल का पाचन करता है। उसी तरह से एमाइलेज स्टार्च को शर्करा में बदलता है। ठीक है, अगला हम पांचवा देखते हैं, लाइसोसोम फास्फोलिपिड बाइलेयर से बनी एकल झिल्ली से घिरा हुआ होता है। यह आपके सामने संरचना है।
लाइसोसोम का, ये एकल झिल्ली है, लेकिन इसमें डबल लेयर है। पहली लेयर यहाँ पे इस तरह से ये पहली लेयर हुए और ये दूसरी लेयर है, लेकिन ये एक ही झिल्ली है, सिर्फ एक मेम्ब्रेन है जो कि बाई लेयर है। तो सिंगल और बाई लेयर, इन दोनों चीजों में आशा करता हूं कि आपको कंफ्यूजन नहीं होगी। तो एकल झिल्ली से बने लाइसोसोम फास्फोलिपिड के बाई लेयर से बनी होती है। जो एकल झिल्ली होती है, इसकी सिंगल झिल्ली होती है जो कि दो परत की होती है, जो फास्फोलिपिड से बनी होती है। ठीक है, उसके बाद छठवां देखते हैं, ये 60 से अधिक प्रकार के हाइड्रोलिटिक एंजाइम इसमें मौजूद होते हैं। ये आंतरिक वातावरण है, इसका आंतरिक वातावरण अम्लीय होता है। इसके आंतरिक वातावरण को हम ल्यूमेन कहते हैं, जिनमें अलग-अलग प्रकार के हाइड्रोलिटिक एंजाइम, जिसमें प्रोटीज, न्यूक्लीज, फास्फेटेज, एमाइलेज आदि प्रकार के एंजाइम भरे हुए होते हैं। ये लगभग 60 से अधिक संख्या में होते हैं। ठीक है, ये लाइसोसोम की संरचना होगी। आप लाइसोसोम की संरचना यहाँ से, या आप चाहें तो पूरा पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक के माध्यम से डाउनलोड कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आगे देखते हैं इसके कार्य के बारे में, लाइसोसोम के कार्य के बारे में। तो लाइसोसोम कई जटिल अणुओं जैसे लिपिड, हमने बात किया था, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, न्यूक्लिक एसिड आदि को पचाते हैं। लाइसोसोम का पीएच अम्लीय होता है। अभी हमने बात किया कि लाइसोसोम एसिडिक नेचर का होता है। इसका पीएच मान लगभग 4.5 से 5 पीएच तक होता है। हाइड्रोलिटिक एंजाइम में विशेष रूप से हाइड्रोलिसिस के माध्यम से बड़े अणुओं को तोड़ते हैं। तो हाइड्रोलिटिक एंजाइम हमने बात किया था कि जल का उपयोग करके जटिल अणुओं को सरल अणुओं में तोड़ने का कार्य करते हैं। यह रासायनिक अभिक्रिया हाइड्रोलिसिस के माध्यम से होती है। यह अभिक्रिया हाइड्रोलिसिस कहलाती है। उसके बाद चौथा देखते हैं, लाइसोसोम autophaygae भी करते हैं। यह कोशिका के अक्रिय कोशिकांगों का भक्षण करते हैं, उन्हें पचाते हैं। फैगोसाइटोसिस में लाइसोसोम की भी भूमिका होती है। फैगोसाइटोसिस क्या है? फैगोसाइट्स जैसे श्वेत रक्त कणिका की हम बात कर ले तो जब शरीर में जीवाणु प्रवेश करते हैं तो श्वेत रक्त कोशिकाएं उन्हें चारों तरफ से घेर लेती हैं और उसके बाद उन कोशिकाओं में उपस्थित लाइसोसोम्स उन जीवाणुओं की झिल्ली से जुड़कर उनका पाचन करते हैं। तो यह प्रक्रिया फैगोसाइटोसिस कहलाती है।
ये संक्रमित कोशिकाओं का भी पाचन करती है। हमने बात किया था, इसी वजह से लाइसोसोम को कोशिका के आत्महत्या की थैली भी कहा जाता है। तो यह संक्रमित कोशिकाओं का पाचन करती हैं। यदि कोई कोशिका किसी कारणवश संक्रमित हो जाती है तो लाइसोसोम की झिल्ली फटती है और उनमें उपस्थित अम्लीय प्रकृति के हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स पूरी कोशिका में फैल जाते हैं और कोशिका का पाचन करते हैं। इसी तरह से यह कैंसर जो बढ़ता है, यह इसी तरह से बढ़ता है। जब कोई कोशिका डेड होती है तो लाइसोसोम्स संक्रमित होती है तो लाइसोसोम उस कोशिका को डेड कर देता है। इस तरह से मृत कोशिकाओं की संख्या धीरे-धीरे शरीर में बढ़ने लगती है और शरीर में कैंसर का रूप ले लेती है। अगला देखते हैं, यह जीन रेगुलेशन भी करता है, यह कोलेस्ट्रॉल का परिवहन भी करता है, कोलेस्ट्रॉल का परिवहन, वसा का परिवहन भी करता है। आगे देखते हैं, यह अस्थि अवशोषण भी करता है। हम यहाँ पे चित्र की सहायता से भी कुछ इसके कार्य देख लेते हैं। यह एंटीजन प्रेजेंटेशन करता है, एंटीजन प्रतिजन प्रदर्शित करता है, यह माइक्रोबियल किलिंग करता है, सूक्ष्मजीवों को मारता है। यह इंट्रासेलुलर डाइजेशन भी करता है, अंतःकोशिकीय पाचन भी करता है, हमने बात किया था। अगला देखिए महत्वपूर्ण है कि लाइसोसोम प्लाज्मा मेम्ब्रेन की मरम्मत भी करता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन की मरम्मत भी करता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन की रिपेयर भी करता है। उसके बाद अस्थि अवशोषण भी करता है, autophaygae भी करता है और कोलेस्ट्रॉल का ट्रांसफर भी करता है, जीन रेगुलेशन भी करता है। जीन रेगुलेशन मुख्यतः न्यूक्लियस में उपस्थित जीन होते हैं जिनको यह नियंत्रित करता है। यह उपापचयी संकेतक का भी कार्य करता है, मेटाबॉलिक सिग्नलिंग भी करता है लाइसोसोम। यदि आप चाहें तो इन बातों को नोट कर सकते हैं, जो कि आपको पीडीएफ में नहीं मिलेगा। आगे देखते हैं इसका रोग क्या होता है। तो लाइसोसोम भंडारण रोग क्या है? लाइसोसोम भंडारण रोग क्या है? जब न्यूक्लियस में उपस्थित जीन में अचानक से परिवर्तन हो जाए वो भी किस जीन में? तो ऑटोसोमल क्रोमोसोम में। किसमें? ऑटोसोमल क्रोमोसोम में अचानक से परिवर्तन हो जाए, जिस वजह से लाइसोसोम के पूरे कार्य में दोष उत्पन्न हो जाता है। लाइसोसोम अपना कार्य सटीकता से नहीं करता है, जिस वजह से बायोमॉलिक्यूल्स का भंडारण लाइसोसोम में हो जाता है, उनका पाचन नहीं हो पाता है। इस वजह से लाइसोसोम में एक समस्या उत्पन्न हो जाती है, जिसे Lysosomal Storage Disease या लाइसोसोमल भंडारण रोग कहते हैं। शब्द से ही समझ गए होंगे कि जैव अणुओं का लाइसोसोम में इकट्ठा हो जाना, और यह किस कारण से होता है? तो ऑटोक्रोमोसोम न्यूक्लियस में उपस्थित ऑटोक्रोमोसोम, ऑटोसोमल क्रोमोसोम में होने वाले अचानक परिवर्तन से होता है। इस वजह से इनमें बायोमॉलिक्यूल्स इकट्ठे हो जाते हैं, इनका पाचन नहीं हो पाता, इनका परिवहन नहीं हो पाता है, तो यह समस्या कोशिकाओं में या मनुष्यों में उत्पन्न होती है। लगभग 50 विभिन्न प्रकार के एलएसडी Lysosomal Storage Disease हैं। ये बहुत से बीमारियों का कारण बनती हैं। दूसरा, यह ऑटोसोमल क्रोमोसोम में किसी एक पे उत्परिवर्तन के कारण होता है। अचानक से किसी एक क्रोमोसोम पे सेक्स क्रोमोसोम को छोड़कर सभी प्रकार के क्रोमोसोम्स ऑटोसोमल क्रोमोसोम्स हैं, तो उनमें किसी एक पे अचानक से हो जाते हैं परिवर्तन कुछ, जिसके कारण यह गंभीर बीमारी सामने आती है। तीसरा देखते हैं, एलएसडी में बड़े अणुओं का पाचन नहीं हो पाता। हमने अभी बात किया था कि लाइसोसोम स्टोरेज डिजीज में बड़े अणुओं का पाचन नहीं हो पाता है, ये लाइसोसोम में भंडारित हो जाते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि बड़े अणुओं का पाचन तो हो जाता है, लेकिन पचे हुए अणुओं कोशिका में फिर से पुनःचक्रण के लिए नहीं भेजे जाते हैं, यह लाइसोसोम में ही भंडारित हो जाते हैं। इस वजह से यह लाइसोसोम भंडारण रोग का कारण बनते हैं। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। हमें लगता है कि आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी और आप लोग चैनल को लाइक करेंगे। धन्यवाद।